यदि आप आना चाहते हो तो आओ, यदि आप खेलना चाहते हो तो खेलो, यदि आप रुकना चाहते हो तो रुको, यदि आप खरीदना चाहते हो तो खरीदो, यदि आप सोना चाहते हो तो सो। गाइज ऐसे सेंटेंसेस को आप डेली लाइफ में यूज करते हो। तो इस टाइप के जब सिचुएशन आ जाए गाइज, तो इस टाइप के सिचुएशन में आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी इसका Structure. Structure हो जाता है if you want to plus verb की first form plus then and then आपको यूज करना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्लियर? समझते हैं एग्जाम्पल से। यदि आप आना चाहते हो तो आओ। तो सबसे पहले गाइस अकॉर्डिंग टू रूल आपको यूज करना है if you want to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है कम, इसके बाद लगाना है then, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है आना, it means come. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, if you want to come then come. It means यदि आप आना चाहते हो तो आओ। अगला एग्जाम्पल है यदि आप खेलना चाहते हो तो खेलो। तो सबसे पहले गाइस आपको लगाना है according to structure if you want to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है खेलना, it means play, and then लगाना है then, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है खेलना, it means play. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, if you want to play then play. It means यदि आप खेलना चाहते हो तो खेलो। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है यदि आप रुकना चाहते हो तो रुको। तो सबसे पहले गाइस आपको यूज करना है if you want to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है रुकना, it means stay, इसके बाद लगाना है then plus verb की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है रुकना, it means stay. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, if you want to stay then stay. It means यदि आप रुकना चाहते हो तो रुको। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है यदि आप खरीदना चाहते हो तो खरीदो। तो सबसे पहले गाइस आपको यूज करना है if you want to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है खरीदना, it means bye, इसके बाद लगाना है then, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है बाय। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, if you want to buy then buy. It means यदि आप खरीदना चाहते हो तो खरीदो। क्लियर? अगला एग्जाम्पल है यदि आप सोना चाहते हो तो सो। तो सबसे पहले गाइस आपको यूज करना है if you want to, इसके बाद लगाना है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है स्लीप, एंड then आपको यूज करना है then plus verb के फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है स्लीप। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, If you want to sleep then sleep, it means यदि आप सोना चाहते हो तो सोवो। क्लियर गाइस, ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे आप लाखों में एक हो, मेरी बहन लाखों में एक है, मेरा भाई लाखों में एक है, मेरी फ्रेंड लाखों में एक है, यह लड़की लाखों में एक है। जब इस टाइप के सिचुएशन आ जाए गाइस, तो इस टाइप के सिचुएशन में आप English में कैसे बोलोगे इसे, तो समझ लेते हैं। सबसे पहले इसका Structure. फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यूज करना है subject plus is am are, आप यूज करोगे प्रेजेंट टाइम में। यदि आपको पास्ट में यूज करना होगा तो आपको लगाना है वॉज या were plus one in a million. समझते हैं एग्जाम्पल से। आप लाखों में एक हो, तो सबसे पहले गाइस आपको यूज करना है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है आप, इट मीन्स यू, और ये प्रेजेंट का सेंटेंस है तो प्रेजेंट में आपको यूज करना है इज एम आर, तो यू के साथ आर एंड then लगाना है one in a million. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, you are one in a million, it means आप लाखों में एक हो। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है मेरी बहन लाखों में एक है, तो सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है मेरी बहन, इट मीन्स माय सिस्टर। अब ये प्रेजेंट का है तो इज एम आर आप यूज करोगे, तो सब्जेक्ट है आपका सिंगुलर, सिंगुलर के साथ इज एंड देन लगाना है one in a million. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, my sister is one in a million, it means मेरी बहन लाखों में एक है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है मेरा भाई लाखों में एक है, तो सबसे पहले लगाना है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है मेरा भाई, इट मीन्स माय ब्रदर। इसके बाद लगाना है इज एम आर में से किसी एक को अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है माय ब्रदर, तो माय ब्रदर एक है तो एक के साथ इज एंड देन यूज करना है one in a million. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, my brother is one in a million, it means मेरा भाई लाखों में एक है। क्लियर। अगला एग्जाम्पल है मेरी फ्रेंड लाखों में एक है, तो सबसे पहले यूज करना है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है मेरी friend, it means my friend. इसके बाद लगाना है इज एम आर, क्यों? क्योंकि ये सेंटेंस है प्रेजेंट का और प्रेजेंट में आपको यूज करना है इज एम आर। तो मेरी फ्रेंड एक है तो एक के साथ आप सिंगुलर के साथ यूज करोगे इज एंड देन लगाना है one in a million. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, my friend is one in a million, it means मेरी फ्रेंड लाखों में एक है।
क्लियर? अगला एग्जाम्पल है, यह लड़की लाखों में एक थी। तो सबसे पहले गाइस आपको यूज करना है सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है यह लड़की, इट मीन्स दिस गर्ल। इसके बाद लगाना है गाइस वाज या वर, इन दोनों में से किसी एक को अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। सब्जेक्ट है दिस गर्ल। और गाइस यहाँ पे वाज या वर का यूज आप क्यों करोगे, क्योंकि ये सेंटेंस है आपका पास्ट का और पास्ट में आपको यूज करना है वाज या वर। तो आपका सब्जेक्ट है दिस गर्ल, तो दिस गर्ल के साथ आपको यूज करना है वाज। इसके बाद लगाना है one in a million. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, this girl was one in a million. It means यह लड़की लाखों में एक थी। क्लियर? तो बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप one in a million and if you want to से एक एक सेंटेंस कमेंट सेक्शन में बनाकर जरूर लिखें। Thank you.